सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल संजीब मिस्रा को और प्रेस कर ये बेल आइकॉन पर हर तरह के विडियो सबसे पहले देखने के लिए पटना सहर अपने विविताओं के लिए पूरे विश्व में जाना जाता रहा है नमस्कार दोस्तों आज के इस विडियो में मैं आपको पटना के मीठापूर बस स्टेंड के बारे में बताऊंगा पटना जंक्सन रेलवे स्टेशन से महज एक किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है मीठापूर बस स्टेंड मीठापूर बस स्टेंड जी हाँ दोस्तों पटना का सबसे बड़ा बस टर्मिनल और सबसे पुराना बस टर्मिनल है मीठापूर बस टर्मिनल जहां पर पटना के पडोसी राजियों के अलावा पटना के आसपास के कई सहरों के लिए बस सिवा उपलवध है प्रति दिन हजारों की तादाद में बसों का आवागमन मीठापूर बस स्टेंड से होता है जिससे की तकरीबन एक लाग से भी ज़्यादा पैसेंजर्स यात्रा का अनंद रोजाना उठाते हैं राची, कोलकाता, धनबाद, बोकारो, दर्भंगा, मुझपरपूर, भागलपूर, हाजीपूर, गया, औरंगाबाद, छपरा, सिवान, भोजपूर, मुंगेर और सासाराम जैसे जगों के लिए मीठापूर बस स्टेंड से बसों का सिधा आवागमन होता है AC, Non-AC, Luxurious बसों का परिचानल मीठापूर बस स्टेंड से होता है यात्रियों के ठैरने के लिए मीठापूर बस स्टेंड के समीप कई सारे वर्ल्ड क्लास होटल्स भी मौझूद हैं जिसमें की होटल मनी इंटरनेशनल, होटल चानक इन, होटल ग्रैंड सिला, विराम होटल जैसे नामी गिरामी होटल्स सामिल है मीठापूर बस स्टेंड के नजदीकी बस स्टॉपों में पोस्टल पार्क बस स्टॉप, जक्कनपूर थाना बस स्टॉप और मीठापूर क्रॉसिंग बस स्टॉप सामिल है दोस्तों, मीठापूर बस स्टेंड को फ्यूचर में और भी ज़्यादा आकरसन और डेवलप्ट तथा हर सुविधाओं से युक्ट वर्ल्ड क्लास बस टर्मिनल बनाने की कोशिस, राज्य तथा केंद सरकार के द्वारा जारी है मीठापूर के नजदी की मंदिरों में महावीर मंदिर पटना जंक्सन सबसे प्रसिद्ध है तो दोस्तों, मीठापूर बस स्टेंड के बारी में आपकी क्या राय है? हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक और सेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो वीडियो के नीचे दिये गए लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो को पूरा देखने के लिए दिल से धन्यवाद